नमस्कार फ्रेंट मैं सुनिल वाडवाज आप सब के साथ हैं चेमिस्ट्री का टोपिक 12 क्लास का टुपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं एंड नेम अब दे टुपिक एज है औस्मॉसिस देए प्रेंट आप सभी जानते हैं इससे पहले औस्मॉसिस को समझने से पहले हमें एक बहुती आसान पुर्चों हम पीछली कक्ष्यमें पढ़ चुके हैं उस टोपिक को जाने की कोशिश करते हैं और इस डाइवीजिजन के टोपिक को समझतना बिल्कुल आसान है और हम यह टोपिक का हमारी पिछली कक्ष्यमें भी समझ चुके हैं कि कि इफ्यूजन का मतलब होता कि किसी भी गैस का किसी भी लिक्वीड का हायर कंसेंट्रेशन से लोवर कंसेंट्रेशन की तरफे मोग करना तो कि अगर हम पानी का उधारण लेते हैं तो पानी हाई एल्टीट्यूड एल्टीट्यूड का मतलब उचाई एक हाई एल्टीट्यूड से क्या करेगा लोवर एल्टीट्यूड की तरह मोहन करेगा यह होता है हमारा जो ड्रेने सिस्टम होता है जो पानी की हिकासी का सिस्टम हो तो वह सारा का सारा difficult process पर काम करता है की उचाही से पानी है नीचे की तरफ या नीचे का इससा होता उसकी तरफ हमेशा मोभाण करना पसंद गता है या मोह करना गैस करते हैं जहांपर गैस का जाता होता जैसे दुवाँ होता है आप सो देखते हैं हमारे गरों से जो भी लेकिन दीरे दीरे वह दुआ क्या हो जाता है डिखाई रेना बंद हो जाता है यह क्यों होता है क्यों हो हायर कंसेंट्रेशन से जो वाता बुरहने के अंदर और गैसे हैं उनकी कंसेंट्रेशन कम हैं उनके अंदर जाकर कि वह क्या होना सुरू हो जाता है भीक्लेशन वीजेस हो जाथा इस प्रसटा को होते हैं डिफूजन भोते हैं दा मुवमेंट क्रोम में हायर कंसेंट्रेशन तू लोवर कंसेंट्रेशन यह ट्रम हम अलरेड़ी कर चुके हैं इन्हें प्लस बन क्लाब्स आपको दीच किया गया होगा कि आधी डिना पूजिट के तूरु करते हैं डिटीजयं प्रफोसर्जस का टोटली अपॉजिट है कि आप पिसका बिल्कूल आपॉजिट डोपीक हम आझ शुरू करने झारे हैं जिसका क्या है ऊस्मोस चाहिए जisas चलिए देखते हैं और ते मैं चाह ने स्टुडेंट पोस्मोसिस क्या होता है इट इस दा कि नेट मुव्मेंट इस और सोल्वेंट पाइटिकल यह बात आपको ध्यान रखने है स्टुडेंट की मुव्मेंट किसका होगा आप सोल्वेंट पाइटिकल होगा ट्रों में लोवर कंसेंट्रेटिटिए इस और सोलीशन टुडेंट हाई कंसेंट्रेटिए इस और सोलीशन विल्कुल आसान और सिंपल परिवासा मैंने डेफिनेशन मैंने आपको दिये कि यह सोल्वेंट पाइटिकल का मुव्मेंट होगा फ्रों में लोवर कंसेंट्रेटिटिए सोलीशन टू हायर कंसेंट्रेटिटिए सोलीशन हायर कंसेंट्रेटिटिए सोलीशन की तरह आप सिंपली समझ सकती हैं अब पानी का किसी कैसी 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 यह प्रोसेस किया यह जिल्ली ओक्रेटिए उसकी मदद से ही यह प्रोसेस हो सकती है सेमी प्रोसेस के बिना ओस्मोसिस प्रोसेस है वह संभव नहीं हो सकती अब इसको समझने के लिए एक उधारण ले सकते हैं कि हम क्या करते हैं कोई भी कंटेनर लेते हैं कोई भी कर ले लेते हैं ठीक है उस भीकर के बीच में हम क्या लगा देते हैं 7-T7 अब सब स्टुडेंट्स वर लगास ने पढ़ चुके हैं रिडॉक्स रिएक्ष्ट्स छेट्र आप ने किया था थी कह वहाँ पर आप ने रिटॉक्स रिएक्ष्ट्स के अंदर इलेक्ट्रो लाइटिक सेल विक्ष ऑटा था इलेक्ट्रो केमिकल सेल के रखता है semi-prameable membrane का काम होता अर्ब सुडेंट टे इट अलावस ओनली solvent particles to move from it semi-prameable membrane क्या करते स्टुडेंट सिरफ और सिरफ ये बात ध्यान रखनी है कि semi-prameable membrane सिर्फ और सिर्फ solvent particle को तो अपने अदर से पास होने देती है काम होता हमारा सेमे प्रमेबल मेंबरेन का टोटोट लिएंगे टॉक्ष कि हो रहती है नेच्रल से मेंबरेन और लिवा बिश्यल,, प्रेजेक्ट रूटी है एनिमल्स 요 आउटर स्कीन होता है उसकी इनर लेइर आगर ऑटर स्कीन को अ Herm अजय के लेंघरी थी उस लेयर के अंदर हमारी क्या पाई जाती है सभी व्यूस्ता उसके अंदर की नहींक्य वह अगरे ब्लिचेंज पूब बना सकते हैं इसका पर्चमेंट पर होता है इस आर्ट पर मेंबरेंबरेंट अब बात करते हैं इस को कैसे समा सकते हैं इस कंटेंडर के मदर से है यह यह संधने के लिए और असवार कर सकते हैं तो सब्सक्राइब कर दिया ताकि एक सेक्षेन हो गया एक बी हो गयात अब आपने विलप कर दिया है और सोलिशन के लिए आपने अन्दर इस Lean solution की type याद रकने स्थ्वां समझने के लिए है कि हमने एक साइड में लिया है Dilute solution याद रखना है कौम साइड solution लिया है Dilute solution हमने एक साइड में लिया है and what we'll be taking in second side we take the so much concentrate and you can say the concentrated solution कोई भी सुलिशन ले सकते हैं इस अप टू यू या पी चोई से स्टुडेंट कोई भी सुलिशन ले एक को ले ले less concentrated एक को ले ले high concentrated ओके, so what will happen अगर हम इन solution को देखते हैं एक के अंदर high concentration है एक के अंदर less concentration है तो हमारा moment है अगर diffusion होता अगर semi-premiable membrane यहां पे नहीं होती अगर हम इसको आठाद देखते हैं तो क्या होता है, mix up हो जाता और यह जो high concentration है यह low concentration की तरह आजाता mild का इंदिका solution बनता है जैसे आप देखते हैं कि आप मालो ECB substance के अंदर चीनी ज़्यादा हो गई है आप पानी लिया है आपने उसके अंदर चीनी ज़्यादा हो गई है तो उसको कम मिठा करने के लिए उसमें और पानी आइड़ कर देते हैं जिससे उसका जो मिठापन है वो थोड़ा से कम हो जाता है ऐसे ही सबजी बगर होती है उसमें अगर जाता नमक गिर गया है तो हम उसमें क्या करते है थोड़ा सब पानी एड़ कर देते हैं जिसके वज़े से क्या उजाता है उसका जो नमक का राटीकल मोण करना सुरू करेंगे तो आर्ट्सथा हाइ कंसेंट्रेट्टेडेडी इसुल इस की तरफुए चुन की जाएंगे इसकी तरफ सब इस सल्आइगे करेंगे किसकी तरफ पर इसे कि तरफ यह ज्यादा कंसेंट्रेशन पर एक डियान रखेंगे इसके अंदर तेंगे किसकी तरफ डियान रखेंगे प्लोंट बोड़ेंगे और इस क्या बहुति प्रो तीकल करना पसंद करते हैं अब करते हैं ऐप सब्सक्रोंट fresh एग्जो ओस्मोसिस एड सेकंड वन कीज़े एंडो ओस्मोसिस करते हैं कि हमारा एंडो ओस्मोसिस कौन सा अगर हम बात करते हैं हैं हमारे एंडो ओस्मोसिस के बारे में बहुत सारी इंप्रमिशन हमें दे रहते हैं कर सकते हैं तो एक्जो ओस्मोसिस एक्जो वर्ड का मतलब होता है एक्स्क्लूड यानि कि बाहर निकालना पॉस्मोसिस ही होता जो अभी बताया है जो आप समझ चुके है एक्जोस्मोसिस का मतलब क्या अपता है इट इस दा मुमेंटे और सोल्वेंटे वी चीजे पर मीटेड़ कि बाई किसके दोरा सेमिप्रमेबल मेंब्रेंट टू आउट साइड वट डू मीन बाई इस प्रेंट एक्जोस्मोसिस का मतलब होता है कि जब सेमिप्रमेबल मैंब्रेंट चैब सेमिप्रमेबल मेंब्रेंट मेंब्रे जब अलाव कर दो चीज बाहर की तरह लूँब करने के लिए अलाव करते कि उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं एक जो पूसमोसीस बोलते हैं and if we talk about the endosmosis अगर हम बात करते हैं endosmosis के बारे में endosmosis process हमारी क्या होगी that is the totally reverse of the endosmosis जो हमारी क्या होगी exosmosis का विल्कुल reverse हो जाएगी and putting that it is the movement of a solvent particle permitted by semi-permeable membrane बोल सकते हैं SPM वर्स इंसाइड कि तरब मोमेंट को हम जब बोल सकते हैं एंडो उस्कॉसिस बोल सकते हैं बेसिकली इस आप्टू टाइपस अब उस्कॉसिस यह उस्कॉसिस के हमारी बेसिकली जनरल शीप्रोपर्टी अच्टुडेंट अब हम नेक्स क्लास के अंदर टर्डी करने की कोशिस करेंगे दा मॉस्ट इंपोर्टेंट प्रोपर्टी यह गोलिगेटी प्रोपर्टी और जिसका नाम है उस्मोटिक प्रेसर यह उस्मोटिक प्रेसर किस परकार से उस्मोटिक प्रोपर्शस में रोल ब्ले करता है और कैसे इसको हमने समय सकते हैं थैंक इस प्रेंट इस इस प्रेंट टेमस्टी क्लास पुर्टी